प्रस्टीर अग्रेश्च के लिए लाएं वह फ्लेक्श स्मार्टफोन की कमियों के बारे में तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जूरूर देखना जो सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे पहले हमें प्राइस की बात करनी होगी क्योंग दोस्तों जो प्राइस होती है वो सरसे ज़्यादा फ्लैक्षिप स्मार्टफोन की होती है माना कि दोस्तों जो इनोवेशन होती है वो भी फ्लैक्षिप स्मार्टफोन में ज़्याद होता है और जो innovation के लिए price ले जाती है वो justify करती है लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे cases होते है जैसे कि iPhone जानते हो कि आप काफी time से innovation नहीं करा लेकिन फिर भी price बढ़ाये जा रहा है दोस्तों इस तरह से अगर आप बात करें तो यह justify नहीं है और यह एक reason मन सकता है किसी flagship smartphone के लिए कि वो कि ना कभी मलब की अपनी जो पॉपलर्टी है उसको खोने का डर भी देगा कि दोस्तों सोस्तियाता पॉपलर मेंशा जो फ्लैक्ष्य स्मार्टफोन ही होते हैं अगर बात करें जैसे कि iPhone जैसे brand की क्योंकि iPhone brand अपने आप में काफी बड़ा brand है और अगर वो innovation ना करें और price पढ़ाते रहे तो लोगों को उसको मलब की लेने के लिए इतनी जिल जस्त भी नहीं होगी तो दोस्तों यह सोसे बड़ा आप रिजन मांसकते हो कि price तो दोस्तों दूसरी बात है innovation दोस्तों फ्लैक्षिप स्मार्टफोन जाने innovation के लिए जाते है अगर आपको innovation फ्लैक्षि एक जो फ्लैक्षि स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं अगर दोस्तों कोई वी ऐसा स्मार्टफोन होगा जो फ्लैक्षिप है लेकिन innovation ना कर रहा हो तो उसके जो market में कम बिखने के chances सबसे ज़्यादा बढ़ते हैं तो दोस्तों इस इकार्ण आप जानते कि iPhone भली मलब की brand name से काफी बिखता है लेकिन फिर भी जो उसकी sales पहले होती थी उस level की sales अब नहीं होती है अगर दोस्तों iPhone innovation ना करें तो iPhone को problems देखने को मिली और आगई भी problems देखने को मिलेगी तो दोस्तों इसके साथ साथ एक ऐसी चीज़ हो जाती है जैसे की battery life दोस्तों जो फ्लैक्षि स इस स्मार्ट फॉन में आपको battery life फिल्कुल भी अच्छी नहीं मिलती है दोस्तों जो आपको budget smartphone में अगर बात करें तो battery life काफी अच्छी होती है लेकिन जो फ्लैक्षि स्मार्ट फॉन होती है उसमें battery life इतनी अच्छी नहीं देखने को मिलती है जिसका उनकी battery issue काफी होता ह बाले जो प्रशेसर है वो काफी एफैयंट होता बैटरी को बचाने के लिए लेकिन फिर भी जो बैटरी लाइफ होती है वो थोड़ी लैक्ट देखने को मिलता है बैटरी लाइफ में तो दोस्तों इस तरह से अगर बात करें तो प्रॉलम ये भी create करता है फ्लैक्शी स्मार कि अगर बात करें, turn over की तो उसके as-pack वी नहीं है , तो उससे डीसपले करी तो दो परती तो दोस्तों इस तरह से यह । कमी ही है आइफ़ोन या फिर किसी flexus smartphone की की उससे किसी और company से अपने लिए unpredictable करेंड़ तो दोस्तों यह अगर बात करें तो आज की डेट में आपको देखने को मिलता है जैसे कि अभी आपको देखने को मिला आईफोन एक्स में भी आपको देखने को मिला कि आपको जो फोन की डिस्प्ले है वो आपको Samsung से क्रिदी पड़ी यूग दोस्तों Samsung Display के लिए जाना जाता है और हर एक जो Flexi smartphone उता है वह चाहता है कि उसके smartphone में best चीज़ हो तो इसलिए Samsung से उसने खरी दी थी लेकिन दोस्तों कमी तो कमी होती है कि किसी और smartphone या फिर किसी और company से अपने ले डिस्पले ली दोस्तों गर बात की जाए हैड़फॉन जैक या फिर एड़फॉन जैक की तो वो भी आपको आपके जो फ्लेक्श स्मार्टफॉन था उसमें देखने को नहीं मिलती तो दोस्तों ये भी कमी के रूप में आपको देखने को मिलती है बले की वाइटलेस जो है उसकी और आजकल चीजे बल चुकिये लेकिन फिर भी जो ओडियो जैक है या फिर आपको हैड़फॉन जैक है वो देना जरूरी बन जाता है ताकि दोस्तों अगर आपके पास जो वाइटलेस हैडफॉन ना हो तो आप किसी नॉर्मल हैडफॉन को भ पर आपको कमी देखने को मिलती है बहले जो Samsung है वो काफी अच्छी होती है SSD देने में लेकिन most of जो flagship smartphone companies है वो अपनी SSD भी फुल्फिलनी देती जैसे कि iPhone आपके सामने biggest example है क्योंकि वो चाती है कि जो उनके accessories है उनसे भी पैसा उनको देखने को मिले या फिर उस चीज़से भी उन्हें पैसा मिले तो दोस्तों इस विडियो में प्ला इतना है आप देखते हैं में चैनल भी टक अगर दोस्तों आपको वीडियो को लाइक दो कमेंट के देनों चैनल को स्वस्क्राइब कर देना आपके लिए ऐसी वीडियो से लाता रहूंगा तब तक लिए जय ही जय भारत दोस्तों